ओके, तो अभी यहाँ पर आप देख सकते हो कि जब भी मैं render करता हूँ तो इधर पे हमारा render काफ़ी टाइम ले रहा है। कभी क्या है कि इधर पे देख सकते हो रुक गया है render और इसको render होने में काफ़ी टाइम जा रहा है। और कभी क्या होता है कि हमने जब render करते रहते हैं तो बीच में हम लोग किसी काम से बाहर जाना पड़ता है, फिर हम लोग को पीसी शट डाउन करना पड़ता है। क्योंकि जाके क्या है कि जब भी हम लोग काम करते हैं render चालू है, फिर उसके अंदर हम लोग इसको शट डाउन कर देंगे तो फिर जितना भी कंप्लीट हुआ है फिर वो वापस दोबारा से नहीं आएगा। वो क्या है कि आपको फिर से दोबारा से render करना पड़ेगा। क्या ऐसा हो कि हम लोग जो भी render करें, जितना हो गया हमारा render, उसके आगे से render होना चालू हो जाए। जैसे कि आपका देख सकते हो मेरा यहाँ तक render हो गया है, अभी यहाँ तक तो हो गया है, मैं, मैं अभी दोबारा फिर से render पे लगाऊंगा तो फिर से यहाँ से स्टार्ट हो जाएगा। मैं जाके फिर से अभी जितना कंप्लीट हुआ है उस उधर को छोड़ के फिर बाकी render नहीं करना चालू करेगा। तो उसके लिए क्या सोल्यूशन है, उसके लिए हम लोग कर क्या सकते हैं कि हमारा जो render है जहाँ से हमने स्टॉप किया है वहाँ से हमारा render स्टार्ट हो। अगर आपको ये जानना है तो ये वीडियो देखते रहिए और सीखते रहिए। pixelnil.com यहाँ मिलते हैं आपको three D model, scene file, texture और tutorials. और भी यहाँ जानने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ पर जाके आप विजिट कर सकते हो। ठीक है, अभी यहाँ पर देख सकते हो कि मेरा ये render यहाँ तक आके स्टॉप हो रहा है। मैं दोबारा से भी render लगाऊंगा तो मेरा render दोबारा से ही यहाँ पर फिर से उसी जगह से स्टार्ट हो जाएगा, फिर से जहाँ कहाँ से जहाँ से पहले था, यानी कि पूरा फिर से स्टार्ट करेगा, राइट। पूरा कंप्लीट, पूरा पूरा एकदम हंड्रेड परसेंट पूरा फिर से, यानी कि वो सोचेगा नहीं कि मैंने यहाँ पर render मार दिया था अभी थोड़ा टाइम पहले, फिर से वहीं से स्टार्ट करेगा। ठीक है, तो ऐसा नहीं हो तो उसके लिए क्या कर सकते हो आप, तो उसके लिए क्या करना होगा देखते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले आपको अपने render सेटिंग में जाना होगा, इधर पे VRAY टैब में जाना होगा। VRAY टैब में इधर पे होता है फ्रेम बफर सेटिंग। तो फ्रेम बफर में आपको यहाँ पर नीचे की तरफ आपका फ्रेम बफर ऑन होना चाहिए। इस सेटिंग के लिए आपका फ्रेम बफर इनेबल होना चाहिए। आप फ्रेम बफर को यहाँ से इनेबल करो तब जाकर आपका इधर पे सेटिंग वो रिज्यूमेबल वाला जो ये सेटिंग है रिज्यूमेबल रेंडरिंग वाला, तो ये एक्टिव हो जाएगा। अगर आप फ्रेम बफर यूज़ नहीं करते हो तो आप रिज्यूमेबल रेंडरिंग यूज़ नहीं कर पाओगे। ठीक है, इसको आपको फ्रेम बफर को इनेबल करना होगा, तब उसके बाद आपका ये जो है रिज्यूमेबल रेंडरिंग एक्टिव हो जाएगा। जब मैं इस पर क्लिक करता हूँ, मार्क करता हूँ, तो आप देख सकते हो इधर पे ये कुछ नहीं, इधर पे भी एक ऑप्शन है ऑटो इंटरनल सेविंग। तो इधर पे जब भी हम लोग यहाँ पर क्लिक करते हैं इनेबल तो हो गया, मगर अभी क्या कि मैं फिर से render करूँगा तो फिर से चालू हो जाएगा नहीं। तो इसके लिए हम लोग को सबसे पहले क्या करना होगा, जो भी हम लोग render कर रहे हैं उसका बैकअप भी तो कहीं भी सेव होना चाहिए ना, राइट। यानी कि जो भी हम लोग स्टॉप भी करेंगे तो उसका जो बैकअप जितना भी render हुआ है वो बैकअप भी होना चाहिए सेव। तो उसको लोकेशन देना पड़ेगा। आपका जो बैकअप फाइल है, यानी कि आप render स्टॉप भी कर रहे हो तो वो कहाँ पर सेव होना चाहिए, राइट। उसका जो चैनल्स है, उसके जो आरजीबी लाइट है, अल्फा है, जो सेपरेट अगर लेयर्स भी देते हो आप, तो वो कहाँ पर सेव होने चाहिए, वो लोकेशन आपको देनी पड़ेगी। अगर आप नहीं दोगे तो ये रिज्यूमेबल काम नहीं करना, आप मार्क भी कर लोगे तब भी काम नहीं आएगा।
ठीक है। तो इधर पे आपको क्लिक करना है, पहले आपको सेव करना होगा किस लोकेशन पे आपको अपनी फाइल को सेव रखना है, यानी कि आपका जो render होगा आउटपुट वो कहाँ पर सेव होगा वो रख लीजिए। मैं इधर पे एक टेस्ट नाम का फोल्डर बना लेता हूँ, टेस्ट फोल्डर, ठीक है। तो टेस्ट नाम के फोल्डर के अंदर इधर पे यही लोकेशन मैं यहाँ पर ऐड कर देता हूँ एंड, uh, टेस्ट के नाम से, और कोई भी फॉर्मेट आप लेना, जेपीजी या फिर किस फॉर्मेट में आपको आउटपुट चाहिए वो फॉर्मेट मैं टिफ में ले लेता हूँ and save. Okay, alpha channel भी साथ में सेव होना चाहिए, राइट। तो ये मेरा हो गया, मेरा जो, अ, इमेज जो भी render करूँगा मैं वो यहीं पे सेव होगा, ठीक है। आउटपुट जो भी होगी यहीं पे सेव होगी। अब मैं render स्टार्ट करता हूँ अपना, अभी स्टार्ट करूँगा तो अगर मेरे को अगर ये स्टार्ट हो रहा है कोई दिक्कत नहीं है, होने दीजिए। अभी कितना टाइम ले रहा है कोई दिक्कत नहीं है, अभी इतना तो टाइम तो लेगा ही थोड़ा, क्योंकि ये लाइट कैच प्री पास ये तो हो गई। अब इसको render होने देते हैं कुछ हद तक। मैं हाफ पे इसको बंद करूँगा, फिर इसको उधर से ही देखेंगे वहाँ से स्टार्ट होता है कि नहीं, जहाँ से मैंने स्टॉप किया था उसको। चलो देखते हैं। ओके, तो अभी यहाँ पर देख सकते हो कि मेरा ये इतना render कंप्लीट हुआ। मैं थोड़ा और भी यहाँ पर और भी चीज़ें कंप्लीट कर देता हूँ, जैसे कि मेरे को ये जो ये है कुछ पगोड़ा टाइप का बना हुआ मॉडल, तो उसको भी मैं थोड़ा सा और render मार लेता हूँ। जैसे सपोज अभी मेरा ये इतना render हो रहा है, अभी ये क्या छोटा सा फ्रेम है तो इसके अंदर आप बोलोगे इसको क्यों स्टॉप कर रहे हो। अब जैसे कि आपका कोई बड़ा सा फ्रेम आप render मार रहे हो, राइट, उसके अंदर आपको लग रहे घंटे <laughs> राइट, घंटे लग रहे इमेज में एक render मारने में। अभी इधर क्या मेरा तो फटाफट हो रहा है, मगर आपके इमेज में घंटे लग रहे हैं, समझ लो आपका आधा घंटा कंप्लीट हो गया, आपका इतना कंप्लीट हो गया इतना render करके, राइट। तो बीच में अगर आपको जाना पड़ गया, किसी कारण से आपको जाना पड़ गया, तो आपको पीसी बंद करना पड़ेगा। अब बंद करना पड़ेगा तो फिर वो जो जितने भी ये इतने render हुए हैं तो ये तो सेव नहीं होने वाला वैसे तो, मगर जो अभी हम लोगों ने सेटिंग की है ना उसके अंदर ये हो जाएगा। जैसे कि अभी मैंने इसको स्टॉप कर दिया, यहाँ से स्टॉप हो गया, राइट। अभी ये क्या होता है कि जैसे मैंने स्टॉप किया, जो भी जितना भी ये हुआ है कंप्लीट, ये मेरा सेव हो जाता है जिस लोकेशन पे हमने इसको रखा है, यानी कि इस जगह पे जितना भी हमारा render हुआ है इस टेस्ट नाम के, यहाँ पर देखो एक बैकअप फाइल बन जाती है। समझ लो ये बैकअप बना है इधर पे, टेस्ट नाम का बैकअप बना है ये, राइट। तो अभी इसको हम लोग प्रीव्यू तो चेक कर सकते हैं कि नहीं चेक कर सकते हैं। ये मेरे पास एक क्यूज ग्रुप का प्लेयर है, शायद इसमें ओपन हो जाए, आपको प्रीव्यू नज़र आ जाए, देखते हैं। देखिए जितना हमारा render हुआ था उतना render यहाँ पर सेव हो चुका है। अगर मैं दोबारा से अभी मैं यहाँ पर कभी समझ लो मेरे को मैंने बंद कर दिया, अगर मैंने पीसी को बंद कर दिया, राइट, पीसी को सेव कर दिया, ओके, इसको फाइल को सेव कर दिया, दोबारा से ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद फिर मैं इसको दोबारा से ओपन करूँगा, तो फिर दोबारा से ओपन करें, मैं जब इसको दोबारा से render पे क्लिक करूँगा तो आप देखोगे ये क्या करेगा, पहले तो ये पूरा जो है लाइट कैच वगैरह तो लेने वाला ही है, right, light cache and pre pass तो लेगा ही, मगर जब उसका जो फाइनल render के टाइम पे ये इधर से स्टार्ट करेगा, इसको इसको नहीं देखेगा क्योंकि ये तो हमारा हो गया कंप्लीट, राइट। तो अभी ये इस जो बाकी बचे हैं उनको render करना स्टार्ट कर रहा है। तो उससे क्या है, हमारा जो इस पे घंटे लग गए थे render में, मेरे पीछे में तो नहीं लगे थे, जैसे आपके पीछे में इसको इतना render करने में घंटे लगे तो वो मेरे टाइम बच गए। अभी मेरा render हो रहा है उसके बाद वाला, राइट। इस तरीके से हम लोग रिज्यूम कर सकते हैं अपने फाइल को, जैसे कि अपने render को आप रिज्यूम कर सकोगे इस तरह का सेटिंग करके, जैसा मैंने आपको अभी दिखाया। ओके, मैंने इसको स्टॉप कर दिया हूँ। तो स्टॉप करने के बाद फिर आप यहाँ पर कुछ लोग बोलोगे इधर पे बाजू में ये क्या लिखा है, ऑटो सेव इंटरनल मिनट्स, तो ये भी ऑटो सेव किसका है, जैसे कि आपने इधर पे सेट कर दिया राइट राइट राइट, तो मगर इसके लिए आपको क्या करना है, जब आप प्रोग्रेसिव render करते हो उस जगह पे ये काम आएगा। ये आपका ऑटो सेव वाला इस जगह पे काम नहीं आने वाला, बकेट में काम नहीं आने वाला। अगर आप प्रोग्रेसिव रेंडरिंग करते हो तो इसमें क्या टाइमिंग कर सकते हो कि हाँ ये टाइम पे इतने मिनट में एक एक मिनट पे अपने आप ही सेव होते रहे, ऑटोमेटिकली सेव होते रहे, मैं बार बार सेव ना करूँ। कभी सपोज लो मेरा क्या है कि बीच में शट डाउन हो गया ऑटोमेटिकली, मैं सेव नहीं कर पाया, क्लोज नहीं कर पाया, तो ये टाइमिंग सेट करके आप उसको ऑटोमेटिकली सेव कर। जैसे कि मैं इसको कर देता हूँ जीरो पॉइंट फाइव, यानी कि आधे सेकंड पे ये अपने आप ही आने, यानी कि ये आधे मिनट पे, यानी कि थर्टी सेकंड के आसपास ये अपने आप ही सेव हो जाएगा। जितने भी renders जो भी है इसके हुए हुए हैं वो उसको सेव कर लेगा, ठीक है। तो अभी मैं क्लिक करता हूँ दोबारा से, अब यहाँ पर देखेंगे इसको अभी प्रोग्रेसिव render पे लगा दिया मैंने, और ये अभी यहाँ पर क्या करेगा, प्रोग्रेसिव रेंडरिंग करेगा। अब प्रोग्रेसिव render किसका करेगा अभी देखते हैं कि ये, ये पूरे फाइल का प्रोग्रेसिव render करता है कि जितना हमारा हो गया है उतना ही। ये पूरा पूरा कंप्लीट फाइल का रेंडरिंग कर रहा है प्रोग्रेसिव, क्योंकि जाके अभी मैंने बकेट render से चेंज करके प्रोग्रेसिव में चेंज कर दिया हूँ। तो अब ये पूरा पूरा कंप्लीट जितने भी है ये नॉइज़ को क्लीन कर करके धीरे धीरे इसको render कर रहा है। तो जब तक जितना टाइम तक ये कितना पासेस लेता है, आधे सेकंड में कितना पासेस लिया उतने पे ही ये अपने आप ही बैकग्राउंड में सेव करते रहेगा, ठीक है। अगर मैं दोबारा से जब भी मैं इसको ओपन करूँगा उस टाइम के बाद में, टाइमिंग के बाद में, तो उधर पे ये अगर मैंने इधर पे क्लोज नहीं किया, कभी गलती से मेरा अचानक से मैंने बंद ही कर दिया तो लाइट बंद हो गई, तो मेरा जहाँ पर ऑटोमेटिकली सेव हुआ है वन मिनट पे, आधे सेकंड पे, तो उतने पे ही वो रिज्यूम करेगा फिर बाद में। जैसे कि अगर मेरा स्विच ऑफ हो गया, बंद हो गया, राइट, सब कुछ, अभी ये तो क्या है कि मैंने अपने हाथ से बंद किया, तो इसके बाद से फिर से दोबारा से मैं render करूँ तो इसके बाद से दोबारा से render होना चालू होगा, इस, इस नॉइज़ लेवल से होते हुए दोबारा से render होना चालू हो गया। ये देखिए अभी थोड़ा सा अभी दोनों प्री पास निकल जाएंगे, फिर उसी नॉइज़ लेवल से दोबारा से देखो चालू हो गया, उसी जगह से स्टार्ट हो चुका है। तो ये है Resumable rendering का सेटिंग। तो फिर बस इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए और अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो मेरे चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you for watching this video. जय हिंद, वंदे मातरम। pixelnil.com यहाँ मिलते हैं आपको three D model, scene file, texture और tutorials. और भी जानने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ पर जाके आप विजिट कर सकते हो।